Welcome to my channel. और आज हम Question Paper 2020 के न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे। जैसे लास्ट पार्ट में हम ट्वेंटी फर्स्ट न्यूमेरिकल की बात कर रहे थे और जो ये बीच वाले न्यूमेरिकल हैं, ठीक है ना, वही है, उनके लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो या फिर जो Question Paper 2020 वाली प्लेलिस्ट है वहाँ से भी चेक कर सकते हो Set 1 में। सही है, रिपीटेड न्यूमेरिकल है इसलिए बार बार सोल्व नहीं कर रहे, तो इस तरीके से। तो अब जैसे नेक्स्ट न्यूमेरिकल कर लो कैलकुलेट। अब जैसे यहाँ पर इंटीग्रेशन करना, लेकिन आपने डेफिनेट इंटीग्रल लिमिट दी हुई है इस वजह से, सही है। अब वर्किंग रूल क्या है, जब बताया था आपको कि डेफिनेट इंटीग्रल का कोई भी न्यूमेरिकल आ जाए, नॉर्मल केसों के लिए केवल तीन चीज़ों से न्यूमेरिकल आता है आपके पास। कौन सा, एक तो लिमिट वाला, तो मतलब लिमिट ऑफ ए सम, तो मतलब वो वाला कंसेप्ट अप्लाई करके, या फिर कोई प्रॉपर्टी यूज करके, सही है, या फिर एरिया वाला कंसेप्ट करके, मतलब केवल इतना सोचना होता आपने, सही है। अब देखो अगर लिमिट ऑफ सम वाला न्यूमेरिकल होता तो गिवन होता, वो चीज़ तो गई, एरिया की भी बात नहीं हो रही, तो बचा प्रॉपर्टी। अब थोड़ा सा सोचो, क्या हम प्रॉपर्टी वाला कंसेप्ट यूज कर सकते हैं? प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, जैसे यहाँ पर है जीरो से ए वाली प्रॉपर्टी, कहने का मतलब है देखो ये चीज़ें नज़र आएंगी तो बेस्ट है। तो जैसे कोई फंक्शन है तो इस तरीके से, सही है, उसकी लिमिट है जीरो से वन, का मतलब हुआ यहाँ पर जीरो से ए, तो इस तरीके से, सही है। और इसको हम क्या पुट कर सकते हैं कि integration limit as it is रहेंगी, फंक्शन में दोनों लिमिटों का सम होता है एक्चुअल में, तो मतलब ए जीरो प्लस ए लिखो या फिर ए, और माइनस का साइन जिसके रिस्पेक्ट में आपने इंटीग्रेशन सोल्व करना है वो लिख दो, सही है, और इनटू में डी एक्स, मतलब ये यूज कर सकते हो आप अगर कोई करना चाहे तो, सही है। लेकिन उ-, ये भी आई के बराबर होती है वैल्यू, मतलब इसका इंटीग्रेशन ये भी एक्चुअल में क्या होता है कि दोनों को फिर हम ऐड करते हैं, left hand side normal numerical में टू आई बनता है और वहाँ से कैलकुलेशन होती है। लेकिन यहाँ पर सोचो आप, इस न्यूमेरिकल में सोच के चलो, अगर वो टाइप यूज की उसका फ़ायदा होगा नहीं, सही है। अगर आप यूज करोगे तो मतलब आपने दोनों इक्वेशनों को ऐड करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर ऐड करने का मतलब जैसे लिमिट भी सेम आ चुकी होंगी, कहने का मतलब है यहाँ पर जैसे left hand side two I बना, बना चुके होगे, सही है। लिमिट ऑफ जीरो से वन, जैसे टेंजेंट इनवर्स समथिंग रिजल्ट है, ये वाला प्लस का साइन, ये, ये वाला प्लस का कौन सा होगा ये बताओ, ये वाला प्लस है जब आप उन दो इक्वेशनों को ऐड करोगे, left hand side I plus I करके आए ये इस तरीके से, सही है। और फिर टेंजेंट इनवर्स ऑफ नए वाला रिजल्ट, मतलब ये चीज़ पुट करने के बाद वाला रिजल्ट, और फिर इसका इंटीग्रेशन आपने सोल्व करना है, मतलब फॉर्मूला फिर से अप्लाई करना पड़ेगा, है ना, फॉर्मूला तो अप्लाई करना पड़ेगा और कोई यहाँ पर ऑप्शन है नहीं हमारे पास। तो इसकी जगह अगर इस तरीके से सोच सकते तो बेस्ट है। तो मतलब अब हम जरूरी है मतलब ये चीज़ यूज करें, आसान बना लो न्यूमेरिकल को। अब टेंजेंट इनवर्स में आसान बनाने का केवल एक तरीका, और वो है क्या वन लिखा हुआ है, लिखा हुआ है तो फायदा उठा लो। तो इस तरीके, इस चीज़ का मतलब क्या हुआ, देखो मतलब यहाँ से सॉल्यूशन नहीं होगा, मतलब एक तो ये तरीके से सही है, यहाँ पर मतलब कैलकुलेशन लेंथी होगी, इंटीग्रेशन बाद में भी सोल्व करना पड़ेगा, वो डिपेंड करता है किस तरीके का फंक्शन है, सही है। हाँ एक काम कर लो, आप ट्राई कर लेना इस तरीके से, अगर आप कैलकुलेट कर सकते हो तो अच्छी बात है, मतलब ये वाली प्रॉपर्टी अप्लाई करके, सही है। या फिर आप कमेंट कर देना इस तरीके से, मतलब ये वाली चॉइस से भी आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, सही है। तो हम चलो डायरेक्ट वन को देख करके चलेंगे। इसका मतलब होता है जैसे प्लस टू क्लास में तो वन डिवाइड में वन का मतलब हुआ, एक ये फॉर्मूला होता है आपके पास, जैसे टेंजेंट इनवर्स है एक्स, ठीक है ना। अब आपके ऊपर है, चलो ये चीज़ भी डिसाइड करती है, फिर भी चलो एक तो ये फॉर्मूला कि tangent inverse x plus tangent inverse y किसके बराबर होता है, टेंजेंट इनवर्स ऊपर सम है तो सम आ जाएगा दोनों का एक्स प्लस वाई, और नीचे वन अपोजिट साइन, ऊपर प्लस है तो नीचे माइनस, दोनों की मल्टीप्लाई इस तरीके से। एक प्लस टू क्लास में आपके पास ये फॉर्मूला है कि बीच में माइनस साइन, ठीक है ना, तो ऊपर यहाँ पर जैसे माइनस है तो अंदर भी ऊपर माइनस आ जाएगी और नीचे अपोजिट साइन का मतलब प्लस हो जाएगा। तो इस तरीके से सही है। अगर कोई प्लस वन क्लास के हिसाब से चलना चाहता है, जैसे वहाँ पर इनवर्स का कंसेप्ट नहीं होता इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का, वहाँ पर केवल सिंपल ट्रिग्नोमेट्री का, ये इस तरीके के तो फॉर्मूले पढ़े होंगे ना आपने, tangent A plus tangent B, मतलब टेंजेंट ए प्लस बी का फॉर्मूला, और वो होगा कुछ इस तरीके से, और डिवाइड में one minus tangent A tangent B, इस तरीके से, सही है। यहाँ पर वही चीज़ क्या बदल जाती है, यहीं पर वो डिपेंड करता है। चलो फिर भी मतलब ये बात क्यों की, ऊपर भी वन है इस वजह से वो डिपेंड करता है। चलो ये बात भी मतलब एक फॉर्मूला प्लस वन क्लास का ही इसी का सब केस होता है, और वो होता है ये, मतलब कोई एक पाई बाई फोर का काम करते, तो इस तरीके से। और टेंजेंट पाई बाई फोर का मतलब forty five, tangent forty five degree one होता है। टेबल वैल्यू वही है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री की जो प्लेलिस्ट है वहाँ से चेक कर सकते हो, सबसे आसान तरीका, सही है। तो मतलब यहाँ पर टेंजेंट फोर्टी फाइव का काम हो जाएगा, तो इस तरीके से, सही है। और divided by one minus tangent B, A तो वन है, टेंजेंट फोर्टी फाइव वन होता है इस वजह से यहाँ पर, ठीक है ना, इस तरीके से। अब मतलब हो सकता है ये फॉर्मूले याद हो, डिपेंड करता है। चलो प्लस वन, लेकिन प्लस टू के तो पता ही थे आपको कि केवल टेंजेंट इनवर्स वाले फॉर्मूले याद रख लेना, सारे न्यूमेरिकल आसान लगेंगे। तो इस तरीके से सही है। अब यहाँ पर देखो न्यूमेरिकल की क्या क्या चॉइस बन सकती हैं। सबसे पहले जीरो ये चीज़ देख करके ये वाली यूज को अगर कोई करना चाहता तो कर सकता है, सही है। और मतलब अगर न्यूमेरिकल सोल्व ना हो मतलब कमेंट कर देना, वो सारी चीज़ें डिस्कस हो जाएंगी। फिर भी हम मतलब मेन है यहाँ पर कि नंबर ऑफ चॉइसेस की बात होनी, ठीक है ना, सॉल्यूशन हम केवल एक ही सोल्व करेंगे, तो इस वजह से सही है। बस इसके बाद कर लो आप कैलकुलेट। तो जैसे यहाँ पर देखो नीचे वन था, इसी वजह से चलेंगे प्लस टू क्लास के हिसाब से, नीचे यहाँ पर काम का वन है ये, तो इस वजह से सही है। अब इसको देख लो, अब मतलब दो होने चाहिए, केवल दो है ना, तो मतलब नीचे से एक्स कॉमन आ रहा है, जैसे नीचे से एक्स कॉमन आ जाएगा, मतलब यही चीज़ क्या लिखी हुई है जैसे, ठीक है ना, ये लिमिट लिख लेना आप, तो मतलब समझना आपने केवल कि वन प्लस जैसे नीचे से एक्स कॉमन ले लिया, अंदर कितना बच जाएगा एक्स माइनस वन, ठीक है ना, लेकिन वन माइनस एक्स बचेगा, तो इस तरीके से सही है। फिर यहाँ पर तो दोनों की मल्टीप्लाई भी तो है ना, x into one by one minus x, और यहाँ पर देख लो है या तो ऊपर प्लस का या फिर नीचे, मतलब ऊपर प्लस का आएगा या फिर माइनस का, ये डिसाइड करेगा वन के बाद वाला सिंबल, वन के बाद वाला सिंबल, सही है। तो नीचे प्लस है तो ऊपर अपोजिट साइन, मतलब माइनस लिखना आपने बीच में, बीच में माइनस लिखना है, सही है। तो मतलब और इन दोनों की मल्टीप्लाई, मतलब ये दोनों भी आने चाहिए। तो इस चीज़ का सिंपली ये मतलब हुआ कि जैसे वन माइनस टू एक्स को ब्रेक कर दो तो इस तरीके से वन माइनस टू एक्स को तो इस तरीके से लिख सकते हो, सही है। अब यहाँ पर समझना आपने ये है कि टू एक्स को ही ब्रेक क्यों किया, ये चीज़ नीचे से पता चली, इस वजह से डिपेंड करता है कौन सी भी चीज़ आपको ब्रेक करनी पड़ सकती है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये सारी चीज़ें दिमाग में आ रही है तो अच्छी बात है, तो इस तरीके से, और नहीं तो सिंपल तरीका बता ही दिया आपको, सही है। तो इस तरीके से मतलब वहाँ पर डिपेंड करता है कि फंक्शन हो सकता है लेंथी बने, तो मतलब उसका इंटीग्रेशन फिर थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है, तो इस वजह से तो ये आपके पास आसान तरीका है, ठीक है ना। कर लो आप कैलकुलेट, तो मतलब इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो जैसे इसका एग्जैक्ट सॉल्यूशन कुछ इस तरीके से रहेगा कि जैसे मतलब लिख लो अब आप जैसे सॉल्यूशन, तो लेट सबसे पहले लेट आई मान लिया हमने, मतलब इस चीज़ का इंटीग्रेशन आपने सोल्व करना है, जो भी लिमिट हो, जैसे टेंजेंट इनवर्स ऊपर था, जैसे एक बार तो एज it is लिख लो जो भी न्यूमेरिकल की स्टेटमेंट है, ठीक है ना, वन माइनस टू एक्स, और जैसे नीचे था कि मतलब one plus x minus x square, तो इस तरीके से, सही है। अब इसी को हम ब्रेक करके कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। मेन है यहाँ पर ये चीज़ क्यों लिखी, सही है, ताकि फॉर्मूला अप्लाई हो जाए। तो जैसे नीचे वन प्लस एक्स कॉमन ले लिया तो मतलब एक्स माइनस वन इस तरीके से, सॉरी यहाँ पर वन माइनस एक्स था, तो इस तरीके से, ठीक है ना। और यहाँ पर ब्रेक करके इस तरीके से लिख लो। अब इसके बाद अब यहाँ पर हमें फॉर्मूला पता है, सही है, तो इसको हम डायरेक्ट लिख दें फॉर्मूले के हिसाब से, तो क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला बना tangent inverse x minus y वाला, नीचे प्लस का साइन इस वजह से, तो टेंजेंट इनवर्स एक्स, ठीक है ना। अब एक्स यहाँ पर देख लो अब आपके ऊपर कौन सा चूज करना चाहते हो, चलो इसको एक मान लो, दूसरे को ये मान लो, तो जैसे टेंजेंट इनवर्स, चलो पहले वन माइनस एक्स लिख लिया फॉर्मूले के हिसाब से, माइनस का साइन, माइनस साइन क्यों आया, नीचे प्लस है इस वजह से, और फिर टेंजेंट इनवर्स ऑफ वाई, तो यहाँ पर वो वाई एक्स के बराबर है, तो इस तरीके से सही है, और डी एक्स, तो इस तरीके से सही है। तो अब इसके बाद अब देखो, अब फिर से यहाँ पर आपके पास चॉइस है कौन सी, मतलब हो सकता है आपको इंटीग्रेशन टेंजेंट इनवर्स का डायरेक्ट पता हो फॉर्मूला, वो भी यूज कर सकते हो, या फिर जैसे कहने का मतलब है कि या फिर मतलब वो प्रॉपर्टी यूज कर लो, अभी जो लिखी थी वो एक बार और लिख लो आप यहाँ पर, ठीक है ना। मतलब यहाँ पर हम ये प्रॉपर्टी यूज करना चाहते हैं, मतलब यूजिंग प्रॉपर्टी की इंटीग्रेशन जैसे जीरो से ए ये वाला कि कोई फंक्शन है, सही है, तो मतलब कितना हो जाएगा फंक्शन में दोनों लिमिट का सम, तो यहाँ पर ए है, तो इस तरीके से, तो इस तरीके से याद रख लो आप प्रॉपर्टी वो यूज कर लो, तो कैलकुलेशन हो जाएगी। तो कितना हो जाएगा आपके पास, तो जैसे एज it is यहाँ पर x की जगह पुट करना, मेन ये बात है, फंक्शन में x की जगह आपने ये चीज़ पुट करनी है, तो बाकी रिजल्ट एज it is लिखा हमने, सही है। x नजर आते ही दोनों लिमिटों का सम, तो दोनों लिमिटों का सम जीरो प्लस वन वन है, सही है, माइनस का साइन, ठीक है, और फिर x जिसके रिस्पेक्ट में करना था आपने, ये केवल वन माइनस एक्स, एक्स की जगह लिखना है, इस चीज़ का ये भी मतलब हुआ। देखो ये ब्रैकेट काम की है, सही है, केवल एक्स का मतलब कुछ इस तरीके से उसकी जगह ये रिजल्ट पुट करना आपने। तो इसी तरीके से टेंजेंट इनवर्स एक्स की जगह वन माइनस एक्स पुट करना था, तो इस तरीके से, सही है। तो बस कितना हो जाएगा इसके बाद, ठीक है ना, तो मतलब इंटीग्रेशन लिमिट, तो यहाँ पर जब आप कैलकुलेट करोगे तो कितना ये जैसे वन से वन कैंसिल होगा, माइनस की मल्टीप्लाई माइनस एक्स के साथ भी होगी, तो मतलब प्लस एक्स हो जाएगा आपके पास यहाँ पर, और यहाँ पर एज it is, तो इस तरीके से, सही है। ये भी आई के बराबर है और ये भी रिजल्ट आई के बराबर है, सही है। तो इसके बाद अब देख लो, अब आप दोनों को इससे नेक्स्ट काम होता दोनों को ऐड करना, सही है। तो मतलब यहाँ पर आगे इसके बाद लिखते ना कि एडिंग वन एंड टू, तो इस वजह से तो कितना हो जाएगा रिजल्ट, जैसे अब लेफ्ट हैंड साइड ही तो आई प्लस आई को या फिर टू आई कह दो, सही है। अब इसके बाद देखो यहाँ पर लिमिट सेम है, ठीक है ना। अब देखो फंक्शन, तो मतलब ये प्लस का ये माइनस का कैंसिल होगा, सही है, ये माइनस का ये प्लस का कैंसिल, कुछ भी नहीं बचा, तो मतलब जीरो हो जाएगा। हाँ यहाँ पर लिमिट चल रही है इस तरीके से, ठीक है ना, तो इस तरीके से भी रिजल्ट चल रहा है, लेकिन वही है जीरो का इंटीग्रेशन जीरो इंटू एक्स होगा, मतलब कांस्टेंट इंटू जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो, या फिर जीरो इंटू समथिंग जीरो कह दो, बात खत्म। तो I actual में ये हुआ, तो डायरेक्ट ही कह दो कि इसका इंटीग्रेशन जीरो है, बात खत्म। तो इस तरीके से सही है, ये आपका आंसर रहेगा आगे।
मतलब कैलकुलेशन थी इस न्यूमेरिकल में और कुछ भी नहीं। आपके ऊपर है, अगर किसी को ये फॉर्मूला नजर आ रहा है, मतलब मेन था न्यूमेरिकल में ये वन नजर आ रहा है या फिर नहीं, आपको मेन है ये चीज़, आगे कैलकुलेशन है, सही है। यहाँ पर भी चॉइस थी, हो सकता है मतलब आपको टेंजेंट इनवर्स का डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करना चाहता कोई तब भी ठीक है, या फिर प्रॉपर्टी भी यूज करके कर सकता है कैलकुलेट। तो इस तरीके से केवल कैलकुलेशन है, सही है। इसी तरीके से हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल सोल्व कर लेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। तब तक के लिए thank you.